नमस्कार मेरा नाम है प्रिया अगर हुनर की भरमार हो तो रास्ते मंजिलों तक पहुचा ही देते हैं छोटे शहर के लोग बड़े सपने नहीं देखते राजा का बेटा ही राजा बनता है इन सभी कहावतों को गलत साबित करता है इनसान का होसला और कुछ कर दिखाने की जिद आज हम एक ऐसी ही सक्षियत के बारे में बात करेंगे जिसका जन भले ही छोटे शहर में हुआ लेकिन उनके सपने उन्हें चकाचोंद भरी दुनिया में ले गए पूजा मिश्रा नाम शायद सबने सुना होगा लेकिन पूजा बिहार की मिट्टी से निकली है यह बात शायद ही किसी को पता होगी कॉंट्रिवर्सी क्वीन पूजा मिश्रा का जन बिहार के मुंगेर जिले में 11 मार्च 1984 में हुआ था पूजा का पालन पोशन भी बिहार की धर्ती पर ही हुआ था पूजा के पिता का नाम पदमाकर मिश्रा है और माता का नाम करुणा मिश्रा है पूजा की एक छोटी बहन है जो की पटना सिटी में सिक्षिका है बिहार के मुंगेर में जन्वी पूजा ने अपनी पढ़ाई पटना से ही की है पूजा ने सनातक की पढ़ाई पटना युनिवर्सिटी से की जिसके पस्चात मॉडलिंग के दुनिया में किस्मत आजमाने पूजा मुंबई के लिए रवाना हो गई जहां काफी स्ट्रगल के बाद और कई मॉडलिंग प्रोजेक्ट्स करने के बाद पूजा ने बॉलिवुट की दुनिया में अपना पहला कदम रखा पूजा ने अपना बॉलिवुट करियर 2003 में दिल का रिष्टा फिल्म से शिरुवात की थी लेकिन पूजा को नाम और पहचान 2006 में आई फिल्म मेरा दिल लेके देखो मैं आइटम सॉंग से मिली जिसके बाद पूजा मिश्रा काम्याबी की सीडिया चड़ती गई इस कहरावा पूजा ने अपने टीवी करियर के शिरुवात बीफोर यू चानल से जब भी टॉक शो से की थी पूजा ने कई रियालिटी शो भी किये हैं जिसके शिरुवात बिंदास चैनल के बिग स्विच से हुई थी उसके बाद पूजा कलर्स के मशूर शो बिग बॉस के सीजन फाइव में भी नज़र आई थी लेकिन पूजा पचपनवे दिन शो से एलिमिनेट हो गई थी बिग बॉस के बाद पूजा लाइफोके के एक और रियालिटी शो में नज़र आई थी वेलकम बाजी महमान नवाजी की ये तो बस बिहार की धर्ती से जन्मी एक अदाकारा थी बिहार की मिटी से तो कई ऐसे चहरे निकले हैं जिनके बारे में हम आपको आने वाले वीडियो में जरूर बताएंगे हाली में हुए मीटू कैमपेन में पूजा मिश्रा ने बिग बॉस के शो होस्ट सलमान खान और उनके भाई सोहेल और अरबास खान पर कथित तौर पर उनका इस्तमाल करने का इल्जाम लगाया था पूजा ने यह भी इल्जाम लगाया था कि शाररिक और मानसिक तोर पर पूजा को सल्मान खान और उनके भाईयों ने प्रतारित भी किया था इल्जामों के चपेट में शत्रुग्न सिनहा को भी पूजा ने नहीं छोड़ा था दरसल पुजा ने कहा था कि सल्मान और शत्रुग्न सिना ने उनका फोन धोके से हैक कर लिया था ताकि वो उनकी क्रियेटिव आइडियास को चुरा सके दोनों ने ऐसा सुनाक्षि सिना और मलाइका अरोडा का करियर बनाने के लिए किया था इतने सारे कॉंट्रिवर्सी के बाद भी पुजा मिश्रा ने अपनी एक अलग पहचान बनाई है पुजा वाकई में अपने कॉंट्रिवर्सी क्वीन की भूमी का बखू भी निभाना जानती है